हलो एवरिवान वेलकम टू और न्यू टॉपिक आज का जो टॉपिक है वह रूरल फायर के उपर कि रूरल फायर क्या होता है और रूरल फायर सर्विसेज क्या प्रवाइड करती है ठीक है तो रूरल फायर के बारे में अगर बात करूं तो आपने देखा होगो जो प्रशल चीज मिलती है जो कि इसी के लिए तैयार की जाती है उस टीम को बोलता है रूरल फायर सर्विस ठीक है आरेफस जैसे बोला जाता है ठीक है तो जो आरेफस जो रहता है यह क्या काम करती है क्योंकि यह आग जो रहती है रूरल फायर जो रहती है इस पर कंट्रोल प हम लगते हैं इस आग को बुझाने के लिए अगर यह किसी बड़े जंगल में फैल गई है तो क्योंकि इस आग में इतनी ताकत रहती है कि यह अपने साथ-साथ जहां लग रही है उसके साथ जो आसपास की जो सिटीज हैं जो गाओं है जो गाओं है और चोटे जो कस्बे रह इसलिए हम इसके लिए टीम भी तयार करते हैं जो कि पर्टिकुलर इस टाइप की फायर्स पर वोर्क करती है तो इसको यह सारी चीज पता होता है कि किस तरीके की आग लगी है हमको कैसे कंट्रोल करनी है तब यह आग जो है आप देखा है जैसे कि ग्लेशियर जो हैं वो भी पिघल रहे हैं ठीक है इतनी गर्मी होती है इतनी तेज़ धूप पड़ती है ठीक है तो जब ये सारी चीज़े एक साथ रियक्ट करती है तो आग लगने के कारण और जादा बन जाते हैं जैसे खुले मैदान में जो सुखी घास लगी हु तो आग जो है कैसे ना फैले वो जल्द से जल्द फैलेगी है इस कंडीशन में तो और ज्यादा जल्दी फैलेगी ठीक है तो हमें वही उसी चीज़ पे कंट्रोल करना होता है कि अगर हमने उस चीज़ पे कंट्रोल कर लिया ना आग को फैलने से रोक लिया ना तो तो फिर होने का नाम भी नहीं लेती, इसके लिए हम aerial firefighting भी करते हैं, aerial firefighting होता है, जो अपने aeroplanes रहते हैं, उनके tanker से आग को बुझवाना, aerial firefighting उसे बोला जाता है, ठीके उनको भी हम use करते हैं इसके लिए, देखिए, rural fire risk क्या होती है, इस तरीके से आग लग जाती है इस तरीके से शुरुवात होती है आग लगने की उसे मौश्चर मिल रहा है हिल्स है विंड है वैदर है ठीक है टेमप्रेचर भी है फ्यूल लोड्स भी है ठीक है इस तरीके से आग लगना शुरू होती है इन एरिया में देखने वाला कोई नहीं है कोई पूरा कोशिश चुन तो तयार की जाती है जो भी रूरल फैर के लिए तो अल्मूस्ट वो कर भी लेते हैं उसको कंट्रोल पर कभी-कभी किसी तरीके के एरियाज में नहीं हो पाता है उनका वंट्रोल फायर पे तो यह जो है इस तरीके की फायर जो है यह बहुत ही ज़्यादा डिन्जरस रहती है ठीक है तो कॉस्स फॉरेस्ट जादतर क्या रहते हैं कुछ-कुछ तो natural causes रहते हैं और एक होता है man-made causes natural causes में क्या हो गया जादतर आग जो है natural causes में किस कारण लगती है lightning, sunlight अगर बहुत जादा बहुत जादा धूख पड़ रही है और trees ने आग पकड़ ली है इस तरीके से या सूखी घास ने आग पकड़ ली है man-made जो रहते हैं वो की जो की क्या होते हैं cigarette और बीडी किसी ने भी पीके fake दिया उसमें electric spark generate हुआ source of ignition मिला उसको चीक है inflammable material वहां पर पड़ा हुआ है इस तरीके से इन जगाओं पर आग लगना शुरू होती है forest और rural fires के लिए ठीक है तो यह मैंने आज आपको rural fire के बारे में बताया कि rural fire क्या होती है? ठीक है तो इसमें क्या है यह बहुत ही जादा तेंडरousse fire flame हानी जाती है क्योंकि यह बहुत जल्दी-जल्दी spread होती है और इस को भुझाना बहुत ही पात पा सकते हैं पर अगर एक बर वह जादा spread होनने शुरू जाते तो बहुत ही मुझक हो जाता है इस situation में तो हम error firefighting का भी यूज करते हैं चिक है तो यह मैंने आज आपको rural firefighting के बारे में बताया so thank you